Hello everyone, welcome back to this channel. तो आज हम लोग करने वाले हैं Class-10th मैथ बुक का chapter number 1 that is Real number का Exercise-1.1 करने वाले हैं। इसमें हम लोग फुल सोल्यूशन देखेंगे कि हम लोगों को, अ, जो भी हमारा क्वेश्चन है इसमें टोटल 1.1 एक्सरसाइज में टोटल 5 क्वेश्चंस हैं। उन 5 क्वेश्चंस को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और हाँ, अगर आप लोगों ने इंट्रोडक्शन वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो जाके देख लो, क्योंकि अगर आपको एक्सरसाइज करना है तो पहले उस हर एक बेसिक कंसेप्ट को, हर एक चीज़ों को समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप समझोगे नहीं तो एक्सरसाइज करने में आपको डिफ़िकल्ट हो जाएंगे। तो अगर आप, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाके आप अपना देख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हर एक जो भी हम लोग वीडियो बनाएं तो आपसे, आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन चला जाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 से। हाँ, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, यहाँ पे देखो ध्यान से, use Euclid's division algorithm के use Euclid division algorithm to find the HCF of, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है, उसको जो भी यूक्लिड्स डिवीजन अल्गोरिज्म है, ये जो एक्सरसाइज है 1.1, इसमें जितने भी क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं वो सारे थ्योरम 1.1 पे बेस्ड है। ठीक है, यूक्लिड्स डिवीजन अल्गोरिज्म। और बता दें कि यूक्लिड्स डिवीजन अल्गोरिज्म हो या लेमा हो, दोनों एक ही बात होता है, एक ही चीज़ होता है। ठीक है, हम लोगों ने एक, जब हम लोगों ने इंट्रोडक्शन पढ़ा था तो उसमें हम लोगों ने ये भी देखा था कि जो जब हम मैंने इंट्रोडक्शन किया था तो उसमें मैंने एक एग्जाम्पल लिया था, उसके थ्रू भी हम लोगों ने एचसीएफ निकाला था। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी है, उसी तरह हम लोगों को उस थ्योरम का यूज़ करके क्या करना है, एचसीएफ निकाल लेना है। तो यहाँ पे हम लोग बहुत पहले से ही जानते हैं, क्या जान ले जानते हैं हम लोग कि जो भी हमारा, हम लोग इतना तो जान जानते हैं कि हम लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि divisor is equal to dividend. Sorry, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, एक मिनट करेक्ट कर लेते हैं।
हाँ तो करेक्ट कर लिया हमने। डिविडेंड जो है इक्वल टू क्या होगा, divisor into quotient plus R, यानी कि रिमाइंडर, ठीक है। डिविडेंड होगा, डिविडेंड को क्या होता है, जो नंबर को हम लोग किसी नम, जो नंबर को हम लोग डिवाइड करते हैं, ठीक है, जिस नंबर को हम लोग डिवाइड करते हैं वो डिविडेंड होता है, और जिस नंबर से हम लोग डिवाइड करते हैं, जैसे किसी नंबर को हम जिस नंबर से डिवाइड करेंगे, जिस टेबल के नंबर से हम लोग डिवाइड करेंगे वो डिविजर हो जाएगा, क्विटेंट जिससे कटता है, और आर रिमाइंडर क्या हो गया, जो हमारा बचा हुआ होता है, ठीक है। तो सेम चीज़ एल्गोरिज्म में, यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिज्म ने हमने हमने ये पढ़ा था कि डिविडेंड को हम लोग ए मानते हैं, डिवीजर को बी और क्वेटेंट को तो क्यू और रिमाइंडर को आर मानते हैं, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन फॉर्म होता है, इसी इक्वेशन में हम लोग एच सी एफ निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन जो हमारा फर्स्ट ए में क्या दिया हुआ है, 135 एंड 225, ठीक है। 135 एंड 225, तो सबसे बड़ा कौन सा है, 225, जो कि सबसे बड़ा डिजिट है। तो उसको क्या करेंगे हम लोग 135 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने डिवाइड करा है 225 को 135 से, तो 135, आई होप डिवाइड करना तो आप लोगों को आता ही होगा। 135 वन जा क्या हुआ 135, तो उसको डिवाइड सॉरी सब्ट्रैक्ट करने के बाद 90 आंसर आया। फिर 90 मैंने ये भी बताया था आप लोगों को कि जो डिवाइड हम लोग करेंगे इसमें जब एच सी एफ निकालेंगे तो जब तक हमारा रिमाइंडर ज़ीरो ना आ जाता है, जब तक रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आता है तब तक हम लोगों को कंटिन्यू उसको डिवाइड करते रहना है, ठीक है। तो जब 90 यहाँ पे आया, फिर हम लोगों ने 135 को डिविडेंड मान लिया, यानी कि ए मानकर उसको 90 से डिवाइड कर दिया, तो 91 जा 90, तो आंसर 45 हमारा आया बच के, ठीक है, 45 आया। फिर 45 से 90 को डिवाइड करेंगे, दो बार में कट गया, यानी कि 45 टू ज़ा 90 हो गया, हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आ गया, ठीक है। यहाँ पे अब जाएगा, अब नहीं जाएगा क्योंकि रिमाइंडर हमारा क्या आ चुका है, ज़ीरो आ चुका है। तो इसी सबको हम लोग कैसे लिखेंगे, फर्स्ट में हम लोग ने सबसे पहले हम लोगों ने क्या माना था, 225 को ए माना था, तो ए के जगह में ये 225 लिखा हमने, ये ए है, ठीक है। उसी तरह 135 को यहाँ पे हम लोगों ने बी मान लिया था, ठीक है। उसके बाद वन क्या हो गया मेरा क्वोटेंट और क्यू सॉरी ये नाइन्टी क्या हो गया हमारा रिमाइंडर। यहाँ पे शुरू में फर्स्ट में रिमाइंडर नाइन्टी आया था, तो जब यहाँ पे हम लोगों ने करा तो हमारा क्या हुआ, ज़ीरो नहीं आया था रिमाइंडर, इसी वजह से हमें फिर से कंटिन्यू करा। और इस बार हम लोगों ने 135 को क्या मान लिया, ए मान लिया, 90 बी आया, वन मेरा इंटू किए क्विटेंट और रिमाइंडर 45। अब फिर से नहीं आया तो हम लोगों ने फिर से क्या किया, 90 को इस बार ए मान लिया और 45 को बी, फिर इंटू करके अब यहाँ देखो लास्टली यहाँ पे ज़ीरो आ चुका है। तो ज़ीरो आने के बाद मैंने आ, कहा था कि जब भी हमारा नंबर ज़ीरो आ जाता है, जिस भी नंबर से हम लोग लास्ट में डिवाइड करते हैं, जिस भी डिविडेंड से सॉरी डिवीज़र, जो भी डिवीज़र होता है जिससे हम लोग डिवाइड करने के बाद मेरा आंसर रिमाइंडर क्या है ज़ीरो आ जाता है, तो वो ही नंबर क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। और यहाँ पे लास्टली कौन सा नंबर आया है, फोर्टी फाइव आया है, तो ये फोर्टी फाइव हमारा क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बहुत ज़्यादा इजी है, आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगी, बहुत ही आसान है। ठीक है, यूँ हो गया। ठीक है, सेम अगर आप लोग कोई भी कंसेप्ट अच्छे से समझ लेते हो तो कोई भी क्वेश्चन बनाना बहुत इजी होता है। और ये तो यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिज्म हम लोगों ने भले इसमें हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़ा है, लेकिन हम लोग जो ये डिवाइडेंट और डिवीज़र वाला ये जो कंसेप्ट है ये तो हम लोग पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक ये वाला फर्स्ट क्लियर हो गया। अब सेकेंड में नेक्स्ट में चलते हैं। अब देखो बी में one hundred ninety six and three hundred, okay third यहाँ पे आया है one nine six and three eight two two zero. ठीक है, सबसे बड़ा नंबर क्या है, ये है, सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है, three eight two two zero. तो इसको डिवाइड करेंगे सबसे छोटे वाले नंबर से, that is one hundred ninety six से। इसमें भी हमें ये फार्मूला ध्यान रखना है, यानी कि इक्वेशन याद रखना है कि A is equal to B Q plus R होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक क्लियर है। फिर हम लोग इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ये जाएगा वन से वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स घटाएंगे तो वन हंड्रेड एट्टी सिक्स जाएगा। फिर ये ऊपर का टू यहाँ नीचे आया तो हम लोगों ने फिर से वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स को नाइन से इंटू करने के बाद यहाँ पे one thousand seven hundred sixty four आया। फिर इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद नाइन्टी एट आया, फिर ज़ीरो बचा था, ऊपर से ज़ीरो नीचे आया, नाइन हंड्रेड एट्टी हुआ, फिर one hundred ninety six five जाओ नाइन हंड्रेड एट्टी। अब यहाँ देखो ये तो एक ही बार में रिमाइंडर हमारा आ गया। यहाँ पे हमारा एक ही बार में क्या हो गया, रिमाइंडर यहाँ पे आ गया, तो हमें लॉन्ग प्रोसेस जाने की कोई ज़रूरत पड़ी ही नहीं। तो यहाँ डायरेक्ट हम लोग लिख लेंगे, इसमें ए इसको मान लेंगे, ठीक है, three eight double two zero को। फिर वन नाइन सिक्स क्या हो गया हमारा, बी हो गया, वन नाइन्टी फाइव क्यू हो गया और ज़ीरो हमारा रिमाइंडर हो गया। ज़ीरो आ जाने के बाद हमारा हो गया सबसे लास्ट में मेरा वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स से करने के बाद ही मेरा क्या आया, ज़ीरो आया। तो इसी वजह से वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स मेरा क्या हो गया, एच सी एफ हो गया। यहाँ तक क्लियर है बच्चों। फिर नेक्स्ट में चलते हैं, और एक क्वेश्चन है, वन का ही एक क्वेश्चन सब कर रहे हैं, ठीक है ना, वन का ही थ्री पार्ट है उसमें से कर रहे हैं। अब नेक्स्ट हमारा देखो eight hundred sixty seven and two hundred fifty five, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है फिर से eight hundred sixty seven and two hundred twenty five. इसमें सबसे बड़ा नंबर अब क्या है, एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन। तो एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन को टू हंड्रेड ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे, फिफ्टी फाइव से डिवाइड करेंगे। तो हम लोगों ने फिर से ए किसको, इसको माना है, तो यहाँ पे हमारा ए लिख दिया मैंने, ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने ए लिखा, ये हमारा बी हो गया, ये क्यू हो गया और ये हमारा रिमाइंडर हो गया। ए तो हम लोगों ने इसको मान ही लिया है, जिससे डिवाइड करते टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव हो गया। अब यहाँ पे हम लोगों ने टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव को इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो सेवन हंड्रेड सिक्सटी फाइव आया। तो इसको घटाने के बाद यानी कि सब्ट्रैक्ट करने के बाद वन हंड्रेड टू आया, लेकिन मेरा रिमाइंडर ज़ीरो आया क्या? नहीं आया। ये प्रोसेस हम लोगों को पहले लिख लेना है। यहाँ पे हम लोगों ने three plus one hundred two लिख लिया है, ठीक है। फिर इसको फिर से कंटिन्यू करेंगे। ये जो अब टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव है उसको ए मानेंगे, उसको ए मान लिया हमने। वन हंड्रेड टू से फिर से इसको किया तो टू जा टू हंड्रेड फोर सब्ट्रैक्ट करने के बाद वन हंड्रेड फिफ्टी वन, फिर से नहीं आया, one hundred fifty one sorry fifty one आया, ज़ीरो नहीं आया। तो हम लोग फिर से करेंगे। अब इसको वन हंड्रेड टू को हम लोग ए मान लेंगे, ठीक है। फिफ्टी वन टू जाइए, एक बार में कट गया, ये हमारा आंसर यहाँ पे आ गया ज़ीरो। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ पे हमारा ज़ीरो आ गया। अब यहाँ तक हम लोग प्रोसेस स्टॉप करते हैं। फिर अब इधर नेक्स्ट में इधर साइड में हम लोग देखते हैं कि हमें करना क्या है। पहले हम लोगों ने एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन को ए मान के इक्वेशन बनाया, ठीक है। अब हम लोगों ने नहीं आंसर आया, यानी कि इक्वेशन में रिमाइंडर जो है ज़ीरो नहीं आया, तो हम लोगों ने टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव को ए मान लिया, वन हंड्रेड टू हमारा बी हो गया, टू हमारा क्या हो गया, रिमाइंडर, जो भी इधर इधर जो भी आ रहा है ये सब क्या है, रिमाइंड क्वेटेंट है, ठीक है, क्वेश्चन है। तो हम लोगों ने यहाँ यहाँ पे क्वेश्चन कर लिया है, फिर रिमाइंडर हमारा फिफ्टी वन आ जाएगा। फिर यहाँ पे हम लोगों ने वन हंड्रेड टू को ए माना और यहाँ पे एग्जैक्टली इक्वेशन क्या आ गया, मेरा रिमाइंडर ज़ीरो आ गया। अब यहाँ तक स्टॉप होने के बाद सबसे लास्ट डिजिट कौन सा है स्टूडेंट, फिफ्टी वन है। क्या है, फिफ्टी वन है। तो फिफ्टी वन हमारा क्या हो गया, एच सी एफ हो गया है ना। बहुत इजी है, बहुत ही इजी इजी है क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन नंबर वन था वो क्लियर हो चुका है। अब हम नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। ये तो बहुत ही क्वेश्चन था, अब हमें जो आगे क्वेश्चन आएंगे वो थोड़ा सा प्रूफ टाइप का होगा, ठीक है। ये हमें दिखाने बोलता है, ठीक है। क्वेश्चंस ध्यान से ध्यान में आप लोग पढ़ लो, ठीक है, कि क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या कहना चाहता है। Show that any positive integer, ये कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है ना, उसका फॉर्म हमें form six q plus one, six q plus three या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव आएगा, जहाँ पे क्यू कोई भी क्या है, इंटीजर है, ठीक है। तो हम लोग इसको देख लेते हैं कैसे करना है। सबसे पहले हम लोगों को six q plus one, six q plus three, six q plus five ये दिखाना है, ठीक है, शो करना है। तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, हमें एक दो चीज़ ये भी हम लोग क्या करेंगे, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिज्म के थ्रू ही, मतलब उसके जैसा ही हम लोग क्या करेंगे करना है। तो उसका इक्वेशन और रूल्स हमेशा याद रखना पड़ेगा बच्चों। इक्वेशन क्या है, A is equal to B q plus R, okay, ठीक है, हमेशा। तो और एक रूल क्या है कि जो भी रिमाइंडर है वो या तो जीरो के इक्वल टू होगा या फिर जीरो से बड़ा होगा। ये बेसिक सी चीज़ें हैं, ये तो ऐसे भी हम लोग को पता होता है कि रिमाइंडर हमेशा जीरो के इक्वल टू होगा या फिर जीरो से बड़ा होगा। और तो और जो आर है वो बी से कभी भी बड़ा नहीं होना चाहिए, आर जो है वो कभी भी बी से बड़ा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि let a be any integer, a क्या है, कोई भी एक इंटीजर है। तो हम लोग बी का वैल्यू क्या रखेंगे, ये किस पे बेस करेंगे, कहाँ से देखेंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन देखो, सिक्स क्यू प्लस वन ये किसके फॉर्म में है, बी क्यू प्लस वन के, बी क्यू प्लस आर के फॉर्म में है, बी क्यू प्लस आर. तो यहाँ पे बी हमेशा क्या दिखा रहा है, सिक्स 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 बता रहा है, ठीक है, यानी कि हमको बी क्या लेना है, सिक्स लेना है। यहाँ पे हमने सिक्स ले लिया। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं रिमाइंडर क्या रखें। तो रिमाइंडर हमें क्या यहाँ पे बता रहा है रूल्स कि रिमाइंडर हमेशा जीरो के इक्वल टू होगा या जीरो से बड़ा होगा, ठीक है, और बी से लेकिन छोटा होना चाहिए। तो बी मेरा क्या है, सिक्स है, यानी कि सिक्स से छोटा नंबर लेंगे, जीरो ले सकते हैं, one two three four five, यहाँ पे zero one two three four five लिखा। अब हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके जो ये रिमाइंडर है, रिमाइंडर का जो वैल्यू है एक एक करके हम लोग इक्वेशन में पुट करेंगे और देखेंगे कि हमारा कौन सा ऑड है और कौन सा इवन है। ठीक है, यहाँ पे एक और चीज़ मेरा छूटा हुआ है क्वेश्चन में कि यहाँ पे बताया गया है, यहाँ जो है ना पॉजिटिव ऑड इंटीजर होना चाहिए। ठीक है, क्या होना चाहिए, एक सेकेंड, पॉजिटिव ऑड इंटीजर, क्योंकि हमको ये बताना है कि ऑड भी है। ठीक है ना, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, तो यहाँ पे so that any positive odd integer is of the six Q plus ऐसे है। ठीक है, ऑड इंटीजर होना चाहिए, क्योंकि सारा इतना सारा निकला हुआ, इतना सारा अगर पुट वैल्यू करेंगे तो क्या सब ही है, लेकिन यहाँ पे तो थ्री ही फॉर्म दिया हुआ है, तो उसको हमें करना है आगे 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 समझ में आ जाएगा आपको क्या करना है। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले रिमाइंडर का जो वैल्यू है वो क्या रखते हैं, जीरो पहले रख के पुट करके देखते हैं क्या निकलता है। A is equal to six, six क्या हो गया, बी के जगह में सिक्स हो गया, क्यू के जगह में क्यू ही, और रिमाइंडर के जगह में हम लोग जीरो ले लिया, तो A is equal to six Q लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। बाद में ये बताती हूँ कि ऑड इवन किसको मानना है। फिर आर में हमने वन का वैल्यू पुट किया तो हमारा इक्वेशन आया six Q plus one, two का वैल्यू डाला तो six Q plus two, three का वैल्यू डाला तो six Q plus three, six four का वैल्यू डाला तो सिक्स क्यू प्लस फोर, और फाइव का वैल्यू डाला तो सिक्स क्यू प्लस फाइव। यहाँ तक समझ में आ गया। अब कौन सा ए ऑड है इवन है कैसे पता करें। देखो यहाँ पे बच्चों सबसे अच्छे से यहाँ पे सबसे फर्स्ट हम लोग देखते हैं A is equal to six Q, ठीक है ना, ए इज इक्वल टू हम लोग सिक्स क्यू देखते हैं। यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि जो हम लोग सिक्स क्यू लिए हैं, ठीक है, हम लोग यानी कि ये जो क्यू है, क्यू यहाँ पे क्या बताया, कोई भी इंटीजर नंबर है, ठीक है, कोई भी इंटीजर नंबर है। अब मान लो कि हम लोग सिक्स में किसी भी नंबर को डिवाइड करेंगे, यानी कि जैसे हम लोग टेबल में करते हैं वन से डिवाइड, फिर सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे, पहले हम लोग वन से करते हैं, फिर टू से करते हैं, थ्री से करते हैं, फोर से करते हैं, फाइव से करते हैं, ये सब हम लोग एक एक करके करते जाते हैं। ठीक है, एक एक करके करते जाते हैं, यानी कि एक एक नंबर करके हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। तो ध्यान से देखो बच्चों कि हमेशा सिक्स के टेबल के जो लास्ट है, लास्ट में हमेशा कौन सा नंबर आ रहा है, नोटिस कुछ हो रहा है कि लास्ट में हमारा सा हमेशा कौन सा नंबर आ रहा है, इवन नंबर आ रहा है। तो हर एक में क्या आ रहा है, लास्ट में इवन नंबर आ रहा है बच्चों। तो इसका मतलब, तो इससे हम लोग समझते हैं कि क्यू कोई भी अगर इंटीजर नंबर लेंगे तो सिक्स से इंटू करने के बाद, मल्टीप्लाई करने के बाद वो क्या हो जाएगा, इवन नंबर ही हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, इवन नंबर आ गया। अब यहाँ पे देखते हैं सिक्स क्यू हमारा इवन नंबर आया, तो अगर उसमें वन ऐड करेंगे, यानी कि ट्वेल्व में अगर हम लोग वन ऐड करेंगे तो ये कितना होगा, थर्टीन होगा। एटीन में वन ऐड करेंगे तो कितना होगा, नाइनटीन होगा, जो कि क्या है, ऑड नंबर है। एग्जैक्टली अगर कोई भी इवन नंबर में ऑड नंबर ऐड करेंगे तो ऑड नंबर आएगा, ये ऑड हुआ। फिर हमने यहाँ पे इवन नंबर है, टू क्या है, सॉरी यहाँ पे टू क्या है, इवन नंबर है, इवन नंबर को प्लस करेंगे तो इवन ही बनेगा। यहाँ पे थ्री ऑड नंबर है, ऑड नंबर को ऐड करेंगे तो ऑड बनेगा। फिर फोर क्या है, मेरा इवन नंबर है, इसको ऐड करने पर इवन ही बनेगा। फाइव ऑड है, ऑड नंबर ऐड करने के बाद ऑड ही बनता है, ठीक है। यहाँ तक सब क्लियर है कि हमको ऑड इवन में क्या है, ठीक है, यहाँ पे दिक्कत तो नहीं हो रहा है। और अब देखो यहाँ पे ऑड जो जो नंबर है, यहाँ पे क्या बोला है, पॉजिटिव ऑड इंटीजर, जो भी ऑड है, जैसे कि हमारा ये वाला जो पोर्शन है ये भी ऑड है, ये भी ऑड है और ये भी ऑड है। क्या क्या है, six Q plus one, question में भी देखो सिक्स क्यू प्लस वन, ठीक है। दूसरा क्या है, six Q plus three, question में भी है six Q plus three, okay. फिर यहाँ पे है सिक्स क्यू प्लस फाइव और यहाँ पे भी सिक्स क्यू प्लस फाइव है। तो हमने ये शो कर दिया है कि ये ऑड नंबर है, ठीक है, ये शो कर दिया। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है हमारा, एनी नंबर, ठीक है, एक सेकेंड हम ले लेते हैं कोई एनी आर्मी कंटीजेंट, ठीक है ना, कोई भी एक कंटीजेंट है, एक second, Any army contingent of 616 members is to march behind any army band of 32 member in a parade. The two groups are to match in the same number of column. क्या बोलता है, आर्मी का 616 मेंबर्स है जो कि मार्च करना है, ठीक है ना, उसको, अ, क्या बोलता है, दो ग्रुप्स में डिवाइड करना है और दोनों कॉलम में क्या होना चाहिए, सेम नंबर ऑफ आर्मी होना चाहिए, ठीक है। What is the maximum number of column in which they can march. Maximum क्या कहता है, मैक्सिमम का मतलब क्या कह रहा है, ये हाईएस्ट नंबर बता रहा है, यानी कि सबसे बड़ा नंबर। तो ये इसका मतलब, कहने का मतलब इनडायरेक्टली क्या कह रहा है ये हमें कि एच सी एफ निकालो। एच सी एफ निकालने बोल रहा है तो हमें यहाँ पे इसने कितने कितने नंबर दिए, दो नंबर दिए, कौन कौन सा, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन और दूसरा क्या है थर्टी टू। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन जो है उसको थर्टी टू से डिवाइड करेंगे। थर्टी टू से अगर डिवाइड करेंगे सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन को, थर्टी टू वन जो थर्टी टू, और करने के बाद सब्ट्रैक्ट करने के बाद ट्वेंटी नाइन और सिक्स नीचे आया two hundred ninety six, thirty two nine जा कितना होगा टू हंड्रेड एटी एट, उसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद एट। अभी भी हमारा रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो कंटिन्यू करेंगे। अब थर्टी टू को ए माना है हम लोगों ने, एट फोर जा थर्टी टू हुआ, यहाँ पे हमारा सेकेंड स्टेप में ही क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट में इसके साइड में लिखेंगे क्या, वन हंड्रेड। अब पहले हम लोगों ने ए किसको माना था, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन को, तो वहाँ पे ए के जगह में वो वैल्यू पुट करेंगे। फिर बी का वैल्यू हम लोगों ने क्या देखा था, थर्टी टू देखा था, तो उसको पुट करेंगे। फिर क्वेश्चन क्या है हमारा नाइनटीन और रिमाइंडर एट है, ठीक है। उसके बाद हमारा रिमाइंडर नहीं निकला था जीरो, तो हम लोगों ने फिर से थर्टी टू को ही इस बार क्या कर लिया, रिमाइंडर माना। फिर उसको मैंने आ, करने के बाद बी मेरा एट हुआ, फिर क्यू मेरा फोर हुआ और आर क्या हो गया, जीरो आ गया। अब यहाँ पे जीरो आने के बाद ये हमारा कंप्लीट हो गया। तो एच सी एफ मेरा क्या होगा, सबसे लास्ट में जो भी नंबर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। ये भी एकदम इजी इजी मतलब जो भी क्वेश्चंस वगैरह इसमें दिया गया है और सारा सारा इजी से इजी कंसेप्ट है और बहुत आसानी से आप लोगों को कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो उतना वरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी आप लोगों को डाउट रह जाता है तो आप हमसे अच्छे से पूछ सकते हो, हम बता देंगे आपको। comment section में कमेंट कर देना, मैं बता दूँगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। तो स्टूडेंट्स अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर, वो क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, यूज यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, ठीक है। Use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form three m और three m plus one for some integer m, ठीक है। क्या बोलता है, हमें दिखाना है यूक्लिड डिवीजन लेमा के थ्रू ये दिखाना है कि पॉजिटिव कोई भी पॉजिटिव इंटीजर या तो उसका स्क्वायर करने के बाद थ्री एम आएगा या थ्री एम प्लस वन आएगा और एम क्या होगा, कोई भी इंटीजर नंबर होगा, ठीक है। तो इसको करेंगे तो पहले हम लोग रूल्स याद रखेंगे, is equal to B Q plus R, ठीक है। आर क्या होगा, ये जीरो के इक्वल टू होगा और या फिर जीरो से बड़ा होगा, लेकिन बी से कभी बड़ा नहीं हो सकता, उससे छोटा ही होगा, ठीक है।
तो लेट फिर उसी तरह करेंगे जैसे हम लोगों ने आगे किया था। Let a be any positive integer, a को हम लोगों ने कोई भी पॉजिटिव इंटीजर माना है। बी हमारा थ्री है क्योंकि यहाँ पे थ्री बी के जगह में लिया हुआ है तो हम लोगों ने भी थ्री लिया है, ठीक है। आर हम लोग क्या क्या लेंगे, जीरो वन टू क्यों लेंगे, क्योंकि थ्री इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि बी पहले से ही थ्री है, वो उसके इक्वल टू नहीं हो सकता है। और आर जो है हमारा जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है। तो एक एक करके सारे वैल्यू पुट करके देखेंगे। तो आर का वैल्यू जब हम लोग जीरो पुट करते हैं तो उसका जो इक्वेशन थ्री क्यू प्लस क्यू आया, a is equal to three q आया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोलता है, square of any positive integer, square होना चाहिए। तो एक दोनों साइड हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर बो स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो a square is equal to three q square आएगा, ठीक है। जब उसको सॉल्व करेंगे तो ए स्क्वायर आ जाएगा उसमें, और थ्री क्यू स्क्वायर का अगर हम लोग करेंगे, थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन हुआ, और क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर हो गया, ठीक है। ए इज इक्वल टू, अब इन दोनों में से हम लोग कॉमन लेंगे, इसमें से हम लोग क्या करेंगे, कॉमन लेंगे, थ्री कॉमन लिए, थ्री हम लोगों ने कॉमन लेके बाहर निकाला, तो जब भी, भी हम लोगों ने थ्री कॉमन ले लिया तब जितना नंबर बचेगा उसी को लिखेंगे। तो कितना नंबर बचा, थ्री बचा, तो three q is q square हो गया हमारा। आई होप ये सब तो समझ में आप लोग को आ ही रहा होगा ना कि स्क्वायरिंग बोथ साइड करने के बाद कॉमन कैसे लिया जाता है, ये सब तो हम लोग बचपन से पढ़ते आते हैं, ठीक है। ये छोटे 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 जो ये चीज़ें हैं ये सब तो हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है। अगर आप लोग को ये भी नहीं आता है तो बहुत मुश्किल होगा ये सब करने में, कुछ समझ में तो आएगा नहीं। तो इसीलिए ध्यान से आप लोग सुनिए कि कॉमन फैक्टर अगर कॉमन जब हम लोग ले लेते हैं तो जो भी बचा हुआ रहता है, यानी कि नाइन को हम लोग किससे लिखते हैं, थ्री इंटू थ्री लिखते हैं, तो थ्री अगर हम लोगों ने कॉमन ले लिया तो बचा क्या, थ्री बचा, तो थ्री क्यू स्क्वायर हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोलता है, एम क्या है, कोई भी इंटीजर है, ठीक है, कोई भी इंटीजर है, तो हम लोगों ने थ्री को थ्री रखा है और थ्री क्यू स्क्वायर जो है इसको हम लोगों ने एम मान लिया, ठीक है, क्योंकि कोई भी इंटीजर नंबर है ना वो एम होता है। तो यहाँ पे हमारा एक चीज़ तो प्रूफ हो गया, ए का स्क्वायर हमेशा थ्री एम का फॉर्म में लाया, यहाँ पे भी क्या बता रहा है, थ्री एम ला रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट फिर से और हम लोग अब दूसरा वैल्यू पुट करके देखते हैं। आर का वैल्यू जब हम लोग पुट करेंगे वन, ठीक है, तो उसमें इक्वेशन क्या आएगा, three q plus one equation आएगा। अब इसमें भी स्क्वायरिंग बोथ साइड करना, दोनों तरफ स्क्वायर करना, इस साइड भी और इस साइड भी, इक्वल टू के उस राइट साइड में भी और लेफ्ट साइड में भी, ठीक है, राइट लेफ्ट दोनों तरफ, ठीक है।
तो दोनों तरफ हम लोग स्क्वायर करेंगे। अब देखो ए स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन इसमें फॉर्मूला क्या लगेगा, यहाँ पे कौन सा फॉर्म हो रहा है, ए प्लस बी का फॉर्म हो रहा है, है ना, इस तरह फॉर्म में है ना। थ्री क्यू क्या हो गया, ए हो गया, प्लस वन क्या हो गया, बी हो गया। ये दोनों किस फॉर्म में है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर में है, इसी तरह दिख रहा है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे। यहाँ पे मैंने ऊपर में फॉर्मूला लिख लिया, ये भी आप लोग को पता होगा। ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो ये फॉर्मूला उसी तरह हम लोग को इसमें यूज करना है। तो ए स्क्वायर क्या होगा, three Q square plus B square क्या होगा, वो बी क्या है, वन है, one square plus two into A, A क्या हो गया हमारा थ्री क्यू और बी क्या हो गया मेरा वन हो गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं ए स्क्वायर का, A square is equal to three का स्क्वायर क्या होगा, नाइन हुआ, और क्यू को अगर, अगर क्यू को स्क्वायर करेंगे तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे मिस्टेक यहाँ पे ये हुआ है, हम्म, यहाँ पे हमारा क्या छूट गया, स्क्वायर छूट गया, यहाँ पे स्क्वायर छूट गया है। तो, अ, क्यू नाइन क्यू स्क्वायर हो गया प्लस वन का वन, वन का स्क्वायर क्या होगा, वन ही होगा, प्लस टू थ्री जा सिक्स क्यू प्लस वन जा सिक्स क्यू, यहाँ पे मेरा क्या हो गया, सिक्स क्यू आ गया। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं ये जो नाइन क्यू स्क्वायर है और सिक्स क्यू है, ये दोनों को हम लोग साथ में अरेंज करके भी लिख सकते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, नाइन क्यू और सिक्स क्यू को साथ में अरेंज करके लिख दिया, ठीक है। लिखने के बाद उसको प्लस वन को साइड में कर दिया। अब हमने क्या किया, ये दोनों में से तो कॉमन आ सकता है ना, nine Q plus six Q में से nine Q square plus six Q में क्या आ जाएगा, कॉमन ऑब्वियसली अच्छे से आ जाएगा। तो हम लोग कॉमन क्या लिए, थ्री कॉमन ले लेने के बाद बचा क्या, three Q plus two Q और साइड में हमारा जी वो प्लस वन बच गया, ठीक है। तो हम लोगों ने ठीक, अब ये जो ब्रैकेट के अंदर जो भी है वो हम लोगों ने क्या मान लिया, कोई भी इंटीजर है तो यानी कि इसको एम मान लिया हमने। तो थ्री एम प्लस वन ये भी एक क्या हो गया, फॉर्म हो गया जो कि वहाँ पे दिखा हुआ था, ठीक है। अब टू का भी वैल्यू, अ, रिमाइंडर में हम रिमाइंडर की जगह में टू का वैल्यू ऐड करके देखते हैं कि उसमें कौन सा फॉर्म निकलता है। तो A is equal to three Q plus two, to B क्या है मेरा थ्री है, क्यू का क्यू और रिमाइंडर क्या है टू है। तो हम इस तरह में ये वाला इक्वेशन निकला, ठीक है।
तो अब हम लोग इसमें भी सेम प्रोसेस करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ लेफ्ट एंड राइट दोनों तरफ हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। स्क्वायर करने के बाद ए स्क्वायर तो हो गया, इसमें भी फॉर्मूला लगेगा क्योंकि ये भी क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर में है, तो इसका भी फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे। सेम चीज़ होगा, कैसे, ए स्क्वायर क्या है मेरा, थ्री क्यू स्क्वायर होगा ना, three Q square plus B square क्या है, बी क्या है, टू है, यानी कि two square plus two square plus अब हमारा टू इंटू ए क्या है, थ्री क्यू इंटू बी क्या है, टू है। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। थ्री क्यू स्क्वायर का क्या हो जाएगा, नाइन क्यू स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर प्लस टू थ्री जा सिक्स, सिक्स और टू क्या होगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व क्यू होगा यहाँ पे। अब इसको भी क्या करना है, अरेंज कर देना है। हम लोगों ने इसमें क्या किया, नाइन क्यू स्क्वायर को एक जगह लिखा, ट्वेल्व क्यू स्क्वायर को एक जगह लिखा, और तो और ये जो फोर है उसको हम लोग थ्री प्लस वन भी लिख सकते हैं। थ्री प्लस वन अगर लिखेंगे तो हमारा क्या आएगा, फोर ही आएगा, आंसर तो फोर ही होगा ना। थ्री प्लस वन लिखा हुआ है कहीं पे, अगर उसको ऐड ऑन करेंगे फोर होगा, या फोर को हम एक्सपांड करके थ्री प्लस वन में लिखिए, इसे भी लिख सकते हैं। ये तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, इतना तो समझ में आता ही होगा कि जो ए स्क्वायर है, तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, थ्री जो इसमें से फिर से हम लोग क्या ले लेंगे बच्चों, कॉमन ले लेंगे। ठीक है, हम लोग हम लोग इससे कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेने के बाद ब्रैकेट में क्या बचा, three Q square plus four Q plus one, क्या हमारा हो गया बचा, और प्लस वन हुआ। ठीक है, अब इसमें भी हम लोग थ्री को थ्री लिख लिया, और जो भी ये मेरा ब्रैकेट के अंदर उसको मैंने इंटीजर यानी कि कोई भी इंटीजर माना, यानी कि एम मान लिया। ठीक है, three M plus one. I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा। हर एक चीज़ में हर एक का वैल्यू पुट करना है, फिर उसको सॉल्व करना है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करना है। सॉल्व करने के बाद जो भी ब्रैकेट कॉमन लेने के बाद जो भी ब्रैकेट में आएगा उसे क्या कर देना है, एम मान लेना है, यानी कि कोई भी इंटीजर नंबर है तो कुछ भी हो सकता है, तो उसे एम मान लेना है। ठीक है, यहाँ पे भी सेम चीज़ आया। हमारा जो क्वेश्चन था उसमें भी क्या दिखाया गया है, उसमें भी क्या बोल रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री में कि थ्री एम, ठीक है, जो थ्री एम है वो और थ्री एम प्लस वन, ये दो फॉर्म होगा। स्क्वायर करने के बाद किसी भी पॉजिटिव नंबर को, हम लोगों ने किसी भी पॉजिटिव नंबर को क्या किया है, स्क्वायर किया, तो क्या हो गया, स्क्वायर करने के बाद क्या हुआ, वही फॉर्म में आया थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में आ गया। क्लियर है बच्चों? सेकेंड, अगर आप लोग को नहीं समझ में आ रहा तो एक काम करें, पहले फर्स्टली थोड़ा देर के लिए इसको देख लें। ठीक है, ये वाला देख लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद ही नेक्स्ट टॉपिक में करते हैं। आप लोग एक बार अच्छी तरह से वीडियो को स्टॉप करके देख लो। ठीक है।
ठीक है बच्चों, ये तो आप लोगों ने देख लिया। अब नेक्स्ट में ये भी देख लेते हैं। अब मैं यही कहना चाहूँगी कि हर एक कंसेप्ट को समझो, बहुत ही इजी है ये वाला तो Exercise-1.1 तो बहुत बहुत ज़्यादा इजी है, उतना हम, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। ठीक है, तो चलें आगे बढ़ते हैं, हो गया होगा आप लोगों का। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। इसमें क्या बोलता है, use Euclid's division lemma to show that the cube of any positive integer is of the form nine M, nine M plus one और नाइन एम प्लस एट। क्या बोलता है, यूक्लिड्स डिवीजन लेमा के थ्रू क्या करना है, क्यूब ऑफ कोई भी ऐसा इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर दिखाना जिसका form nine M, nine M plus one और नाइन एम प्लस एट आता है। मतलब ये सेम उसी तरह उसमें क्या बता रहा था कि स्क्वायरिंग, स्क्वायर करने के स्क्वायर होता है, और इसमें क्या बोल रहा है, क्यूब का बता रहा है, क्यूब का करने बोल रहा है। ठीक है, तो हम लोग इसमें सेम प्रोसेस से करेंगे। Let a be an integer number है, जहाँ पे बी हमने 3 लिया है। अब इस बार हम लोग 9 नहीं ले रहे हैं, क्यों नहीं ले रहे हैं, क्योंकि अगर 9 लेंगे तो हमारा जो, ये जो रिमाइंडर है वो हमारा 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 तक हो जाएगा, है ना, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। एट एट वैल्यू यानी कि आठ आठ बार करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। सो हमने वो टेक नहीं किया, हम लोगों ने 3 लिया, ऐसे भी हम लोगों का निकल जाएगा। 3 अगर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि 9 का स्क्वायर ले लिया हम लोगों ने, 3 ले लिया, 3 ले लेते हैं, ठीक है, और बाकी बात वो निकल जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोसेस हो जाता है, इसलिए हम लोगों ने इस बार 9 नहीं लिया है, क्योंकि इतना बड़ा बड़ा इक्वेशन है, अगर हम लोगों ने उतना ले लिया तो हमें 8 टाइम्स क्या करना पड़ेगा, वो ही वैल्यू पुट कर करके शो करना पड़ेगा, तो वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो 3 में ही हम लोग करते हैं, 3 चाहिए तो 3 में ही हम लोगों ने कर दिया, ठीक है। 0 1 2, ओके। तो हम जब रिमाइंडर में 0 पुट करके देखते हैं तो वो सबसे पहला इक्वेशन क्या देता है हमें, a is equal to three Q plus zero, sorry हाँ, a is equal to three Q आता है। तो a is equal to three Q को अब इसमें क्या बोल रहा है, क्यूब बता रहा है, तो हमें क्या करना है, दोनों तरफ क्यूब करना है, ठीक है ना। दोनों तरफ हम लोग, पहले हम लोगों ने स्क्वायर किया था, अभी हम लोग क्या करेंगे, क्यूब करेंगे। दोनों बोथ साइड हम लोगों ने क्यूब कर दिया, a cube is equal to three Q cube, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या करना है, ए क्यूब तो ए क्यूब भी मेरा निकल गया, ठीक है। थ्री क्यू क्यूब क्या होगा, 3 का क्यूब क्या होगा, 27 होगा, और क्यू का क्यूब क्या होगा, क्यू क्यूब हो जाएगा। A is a A cube is equals to, अब यहाँ पे 27 में हम लोग 9 कॉमन ले लेते हैं, तो 9 अगर कॉमन ले लेंगे तो बचा कितना, थ्री क्यू क्यूब बचा, ठीक है। इसे ब्रैकेट में हम लिख लेते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, ब्रैकेट के अंदर में जो भी नंबर है उसे हम लोग मैं एम मान लेंगे। क्यों बोल रहा है, क्योंकि कोई भी एक पॉजिटिव नंबर है बताता है, ठीक है। तो इसको थ्री क्यू क्यूब को हम लोगों ने एम मान लिया, तो हमारा पहला क्या दिखा सो हो गया, a cube is equals to cube करने के बाद नाइन एम निकला, और हमारा फर्स्ट वही पूछ रहा है नाइन एम, ठीक है। फर्स्ट एम क्या बता रहा है, नाइन एम बता रहा है, तो हम लोगों ने नाइन एम निकाल लिया। अब हम लोग पुट करते हैं वन का वैल्यू, ठीक है। वन का वैल्यू हम लोग पहले पुट कर लेते हैं, तो पुट करते हैं, चलिए। तो जब हम पुट करते हैं वन का वैल्यू और बी का वैल्यू पुट करने के बाद हमें क्वेश्चन देता है a is equal to three q plus one. इतना आप लोगों ने क्वेश्चन देख लिया है तो इसका मतलब ये भी समझ गए होंगे कि क्या हो रहा है इसमें भी। अब देखो इसको, इसमें भी क्या करना है, बोथ साइड हमें क्यूब करना है। A cube is equals to three cube plus one is whole cube, ठीक है, होल क्यूब करना है। ए क्यूब को तो हम लोग लिख लेंगे। अब देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, a plus b whole cube के फॉर्म में लिख दिख रहा है, तो इसे हम लोग क्या कर लेना है, हमें इसको क्या करना है, फॉर्मूला के थ्रू लिखना है, ठीक है, फॉर्मूला के जैसा लिखना है। तो हमारा फॉर्मूला क्या हुआ, हमारा फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है आप लोगों को भी पता होगा, is equal to is equal to a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला हुआ। उसी की तरह हम लोग लिखेंगे ए क्यूब, पहले क्या बोलता है, ए क्यूब क्या हुआ मेरा, थ्री क्यूब का whole cube, three cube cube, ठीक है, प्लस वन का क्यूब प्लस थ्री है, ए क्या है मेरा थ्री क्यू है, तो थ्री क्यू का स्क्वायर, बी क्या है वन है, प्लस थ्री का थ्री ए बता रहा है, तो ए मेरा क्या है थ्री क्यू और बी स्क्वायर मेरा क्या है वन स्क्वायर, ठीक है। तो a cube is equals to, अब हम लोग क्या करेंगे इसको सॉल्व करते हैं, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन और क्यू क्यूब प्लस वन का क्यूब वन ही होगा, प्लस थ्री इंटू देखो थ्री का क्यूब क्या होगा, थ्री का स्क्वायर क्या होगा नाइन होगा, नाइन थ्री जा कितना हो गया twenty seven q square plus one का तो कुछ है ही नहीं, plus three into three, three three जा नाइन क्यू हो गया, प्लस वन का स्क्वायर तो, तो वन ही होगा, तो नाइन क्यूब का नाइन क्यूब हुआ, ठीक है। ए इस a cube is equal to twenty seven q three, अब हम इसे अरेंज कर लेते हैं, twenty seven q cube plus twenty seven q square plus nine q plus one कर लिए हम। अब इसमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप हमें क्या लेना है, कॉमन ले लेना है। तो कॉमन हमें क्या चाहिए, नाइन चाहिए, इसमें नाइन दिखा रहा है तो हमें कॉमन ऑब्वियसली नाइन ही लेना है, ठीक है, और कुछ नहीं लेना है। A cube is equal to nine हमने कॉमन ले लिया ताकि मेरा आंसर निकल पाए, और ये जो ब्रैकेट में जो बचा था ट्वेंटी सेवन में हमने नाइन कॉमन लिया तो बचा कितना थ्री क्यूब three Q cube plus, और फिर से यहाँ पे भी हमने नाइन ले लिया था तो three Q square plus nine, तो इसमें से नाइन क्यू में से हमने नाइन कॉमन ले लिया तो बचा क्या, क्यू, ठीक है, उसके बाद प्लस वन, ठीक है, A cube is equal to nine का नाइन लिखा। अब देखो हम ये जो है ब्रैकेट के अंदर में जो भी है three Q Q cube plus three Q square plus Q, इसको हम लोग कोई भी एम मान लेते हैं क्योंकि ये कोई भी इंटीजर है, तो इसको एम मान लिए प्लस वन, ये मेरा सेकेंड वाला भी यहाँ पे शो हो गया है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट, समझ में आ रहा है, अंडरस्टूड हो रहा है। अगर कोई भी क्वेश्चन जो है, अगर फोर फाइव जो भी क्वेश्चन है आपको समझ में नहीं आया जब पॉइंट में, आप पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं बता दूँगी। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो आएगा उसमें मैं आपको क्लियर कर दूंगी, फिर से बता दूंगी कि क्या हुआ है। ओके, तो अब हम इसमें देखते हैं, अब हम टू का वैल्यू पुट करके देखते हैं किसमें, रिमाइंडर में, remainder is equal to two put करके देखते हैं तो A is equal to three Q plus two का हमारा क्या आया, इक्वेशन बन के आया, ठीक है। इसको भी हम लोग क्या करने, क्यूब निकाल रहे हैं, तो ऑब्वियसली दोनों तरफ क्या करेंगे, क्यूब ही करेंगे ना, दोनों तरफ हम लोगों ने क्या कर दिया, क्यूब कर दिया। तो इसमें भी हमें क्या करना है, A cube plus A plus B का होल क्यूब का क्या करना है, फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है, क्योंकि वो उसी फॉर्म में है तो फॉर्मूला यूज करते हैं। चलो ए क्यूब बता रहा है, ए क्यूब क्या है, थ्री क्यू और उसका क्यूब, ठीक है। फिर बी हमारा क्या है, टू, उसका cube plus three A square यानी कि थ्री क्यू स्क्वायर, फिर बी, बी क्या है हमारा, टू प्लस थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है तो थ्री लिख लिया हमने। ए के जगह में क्या बता रहा है, थ्री क्यू बता रहा है, ए के जगह में क्या बोल रहा है, थ्री क्यू बोल रहा है, और बी का स्क्वायर बोल रहा है, तो बी हमारा क्या हो गया, टू हो गया, तो उसका स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। A cube is equal to three का होल क्यूब क्या होगा, twenty seven Q cube plus two का cube eight plus three into three. देखो थ्री का क्यूब क्या होता है, ट्वेंटी सेवन, और उसमें थ्री का क्यूब क्या होता है, स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, और उसमें थ्री ऐड इंटू कर दिए तो हमें twenty seven Q square two का जो है ये जो टू है टू को टू ही रख दिया, बाद में नेक्स्ट स्टेप में हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, प्लस थ्री थ्री जा नाइन, नाइन क्यू यहाँ हो गया, टू का स्क्वायर फोर हो गया, ठीक है। ए हो, इसलिए मैंने यहाँ पे अभी मल्टीप्लाई नहीं किया कि एक ही बार मैं अगर कर लूँगी तो आप लोगों को दिमाग में शायद हो सकता है कि खिचड़ी बन जाए, इसीलिए अब मैंने वो सब अभी छोड़ दिया है। नेक्स्ट स्टेप में अब अब हम लोग सॉल्व करते हैं। A cube is equal to two twenty seven Q cube plus eight का eight plus twenty seven Q square into two करेंगे तो फिफ्टी फोर क्यू स्क्वायर आएगा हमारा, plus nine Q into four करेंगे तो थर्टी सिक्स क्यू आएगा, ठीक है। Twenty seven Q cube plus fifty four Q square plus ये सबको अरेंज कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। Three thirty six Q plus eight, eight को हमने यहाँ ला दिया बीच में जो था। अब फिर से अब हम अरेंज करने के बाद, अरेंज करने के बाद क्या होता है, कॉमन लेने में सही होता है, अरेंज नहीं करेंगे तो बीच में हो, होगा ही नहीं, कॉमन लेने में बनता ही नहीं। पहले अरेंज करेंगे फिर उसको क्या करेंगे, कॉमन लेंगे। तो हम लोगों ने नाइन कॉमन ले लिया है। अब उसमें क्या करेंगे, ये जो हमारा कॉमन, अब मैंने नाइन ले लिया ट्वेंटी सेवन में तो बचा कितना, थ्री क्यू क्यूब प्लस फिर इसमें से मैंने नाइन नाइन फिफ्टी फोर में नाइन ले लिया तो बचा कितना, six Q square plus thirty six में से मैंने नाइन पहले ले लिया कॉमन तो उसमें बचा कितना, फोर बचा, फोर क्यू प्लस एट का एट ही रहने देते हैं। नाइन करेंगे, अब इसमें भी हम लोग ब्रैकेट के अंदर का जो है उसको एम मान लेंगे क्योंकि ये एक इंटीजर है, कोई भी इंटीजर को एम मान लीजिए, और प्लस एट, ठीक है। ये हमारा नेक्स्ट इक्वेशन बन के आ गया, रेडी हो गया, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट इक्वेशन बन के आ गया। अब क्वेश्चन में देखते हैं, नाइन एम प्लस, हमारा क्वेश्चन में भी नाइन एम प्लस एट आ गया है, समझ गए। जो हम लोगों को चाहिए था नाइन एम मिल गया, नाइन एम प्लस वन हुआ, nine eight, nine M plus eight भी हो गया, ठीक है।